तो सर यह भी गोडिया भी है ना बिलकुल जी यह अलिशान की डायरेक्ट डॉटर है लेट अलिशान और यह हमारे मित्र है अलोब पटेल मुखी एमदाबाद में उनके घर पे ब्रीड हुई है और इस गोडि का पहला बच्चा जो है वो दस मंथ का 51 लैक्स में मैंने दीपक शर्मा को सेल किया है डूरिंग दे लॉकडाउं दस मंथ का यह ओके तो यह अब आप देखो के इसमें मतलब कोई एक सिंगल पैनी का भी उपर नीचे नहीं है और जो क्वालिटी होती है ब्लग लाइन होती है वो चीज बिकता है पार्त का बच्चा था पार्त का बच्चा अच्छा अब और उसके बाद इसने यह हमें फिली दी है तो यह किस गोड़े की बच्ची सर आलमगीर की है आलमगीर में पंकज बना के पास में अंते का बेटा है उम्र कैसर है इसकी बच्ची के अभी यह तीन मन्स के आज पास है क्यूंकि हमारा जो फोलिंग पीरियड है हम लोग आप यह पकड़ों के अपरिल के बाद ही गोडियां बच्चे देना लगती है उससे पहले हमारे पंजाब में ठंड बहुत होती है तो बीच में अभी बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो अक्तूबर में हम लोग कवरिंग करवाते हैं नवंबर अक्तूबर में और चीज प्रॉब्लम अभी इसकी हाइट क्या है यह 63 एंड हाफ के लगभग है जी अभी गोडियां क्या है दोने बच्चों को और मैंने एक मेरी और अब्जवेशन है जो गोडी बच्चे को दूद पिलाने टाइम अपना बॉड़ी वेट लूज करेगी अच्छा कम करेगी उसके नीचे दूद ज्यादा होगा इसका मतलब और उसी के बच्चे आगे चलके कुछ बनेंगे तो यह दोने गोडियों ने अपनी काफी कंडिशन यह बोलते कि कॉमन चीज है जो आदमी नूटिस कर सकता है बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल और सर के इसकी गोड़ा आलंगी रिकावर करा दिया था तो कुछ नाम रख रखाया के सर अभी इसका नहीं मैंने तो इसका आपके फ़ाम बेतने सार है कि मूल है कई इंद कर देंद को याद है क्योंकि यह एक काम हो जाता है बहुत यह निकि चलो एक-दो तो आदमी को याद रहते हैं 10-12 हो तो आदमी को क्या पता रहता है यहां पर तो 60-70 है और फिर भी याद है सब्सक्राइब बिल्कुल सब्सक्राइब पर आपको टाइम भी तो बहुत हो गया देखने से पता लग जाता होगा किसका इंट्रेस्ट की बात है जिस काम में आपको इंट्रेस्ट है आपका मन है वो चीज आपको खुद बाखुद याद रहती है मैं तो यह मानता हूं तो सर आप खुद बैसे फार्म पर कितने टाइम देता हो यह जब कोई काम नेया होता है तो फिर तो 100% टाइम देना पड़ता है अब हमारे पास आदमियों की टीम बहुत अच्छी है एक हमारे अगर कोई अपने फ्रेंड सर्कल में से गोड़े देखने आ गया कोई तो तब आजाते है बस जहां कोई बीमार है कोई इलाज करना तब मैं आता हूं अधर यही मैनेज कर लेते हैं तो सर बैसे आप जब गोड़ा लैन में आपकी कैसे सुरूहात हुई उसके बारे में बत जंगल के पास होने की वज़ा से एक फार्माउस डिवलप किया था वहां पर टूथाउजन सेवन शिक्स में स्टार्ट किया सेवन में हुआ वो कम्प्लीट तो उसी टाइम एक घोड़े का मैंने पैडॉक और कमरा वहां पर बना दिया था कि एक गोड़ा मेरे को लाना है को बच्मन से ही इंटरस्ट था और वो अनफॉर्चनेटली पहला गोड़ा नुक्रा लिया उसमें हमारे साथ भी जैसे आप न्यू कमर्स वाली बोलते हो तो उसके बाद जाके हमने डिसाइड कर लिया के यार बच्चा बच्चा जाहें जिसमें कोई जूत है वो लेना ही जैसे मैंने आपको बोला के बनी बनाई गोडी लो तो इसमें आदमी उमर साल दो साल जादा भी बोल दे कम बोल दे जो है वो आपके सामने है तो ऊसमें वो फिर उसके बाद सीद्वाद हमने daag परचेश किया सीदा डाइरेक्ट सीदा लेक्त इन से ब सोच लिया के रहना क करना है तो be on the top तो सर आपके पहले पीडी में थोड़ी रखता था कोई गोड़े बस आप नहीं चालू करा है तो मेरी तो फैमिली आज भी मेरे को कहती है कि किस काम में पढ़ा है क्योंकि हमारा अधर्वाइस मेरे को यह शौंक नहीं होता गोड़ों का शायद मैं आज कैनेडा अमेरिका कहीं सैटल हुआ होता बिल्कुल बिल्कुल इंवेस्टर लेके वहां फार्म लेके बैठा होता है जिन्होंने मेरे को इंडिया में अभी तक रखा है रखा हुआ है तुसरा आप एक चीज और बता को एक चीज समझो आप अब दुगाड़ा है मालो अफेल्प जो दो भ़बरीयां साइड वाई साइड ओती अवटी एसको दुगाड़ा बोल देते हैं उपर नीचे होती है उसको दोगड बोल देते हैं जस्कॉराण बोल देते कुछ भी थीटियाग है ऐन्ग तो रर्डि तो आप किसकी मानोगे किसकी नहीं मानोगे तोली मेन मेरा जो होता है कि अगर माथे की भवरी अपने को आई से उपर मिल रही है तो बहुत अच्छा वैलन गोडी की बहुत उपर है यहां है यह भवरी है इसकी तो मतलब वैसे मैं प्रैफर करता हूं कि गलत हला कि मैं भवरी होती है वो मेरे को होता है कि ना हो तो अच्छा है और जो जिसको ज्यादा अशुब माना जाता है वो अपन ट्राय करते हैं कि नहीं हो बट भाइसा आदमी के भागया ने लड़ना है जिस आदमी का समा खराब चल रहा है वो गोड़ा ले आए और बाद में दोस उसको दे दे अच्छा है वो लोग तो पचास-पचास करोड में घोड़ा खरीद रहे हैं वाई तो यह समित यान कि माने वी और नीवी माने कि जो मैन भावरी उनको मान लो है उनको मान लो अब यह नहीं कि वह गोड़े के निचे गुस-गुस के जेख रहे हो तामिलना डू वाड़ा क मैं तो पर बाद में पता लगा यह नहीं पर अर्जल बोल देते हैं लोग ठीक है पर हमने हमने अज कौन सी सधी चल रही है और आप किस चीज में जीरे हो मैंने तो पहला गोड़ा जो नाग लिया उसका एक पैर वाईट था और उसके मात्य में कुछ भी नहीं था उसको अ हमें तो उसने एक गोडे से आज सो पे पंचा दिया था एक सो चार थे अभी अपनी मर्जी से कम करके सेवेंटी सिक्स्टी फाइब पे पहुंचे तो हमारे लिए तो वो शुब हुआ शुब कहां से हुआ विल्कुल इसने इतना बड़ा हमारा सारा ताम जाम करवा दिया से सुरु में जब आपने शुब करिदा था तो आपका जैसे कि हर आदमे का डिर्य में घ्रीम अनिटा तो आपका कोई झाता है कि यदा मेरे आप को इंडिया में मेरे पड़ा शानब पञ attending मेर पकुम तो एक ज़णने का नहीं ता कि कोई म्रे को जानने जाने या ना जानने पंजाब में तो मेरे को गोड़े के बिना भी सब जानते थे जितना मेरा बड़ा सरकल था तोई ऐसी पंजाब में जलंदर अमरेसर मौहारी चंदीगड़ मेरी फैमिली लुद्याना में मैं मतलब बारवी तक लुद्याना पड़ा हूं उसके बाद आज 20 साल मेरे को जानते थे नाम पहले भगवान ने स्टार जी नाम बले दिये थे तो वह कोई इच्छा नी थी वह तो यह था कि गोड़ा लेना है तो टॉप का लेना है उस हिसाब से बस ले लिया और मज्जू के लाइन का फैन थे हम तो सर एक सवाल मेरा है परसनल जैसे कि आपको लोग जानते हैं तो गैरी के आपका बच्पन से नाम थे कि गोड़ा लाइन में आने के बाद में लोगों ने रख दिया गोड़ों से पहले हो गया मेरा पूरा नाम तो गुर्परताब सेंगिल है तो जो मेरा यह मतलब चंदीगर बेल्ट है जैसे मैं लोग सेवा में थोड़ा तो हमारे पॉलिटिकल फैमली है तो इस साइड पे मेरे को जोती बोलते हैं अच्छा गुरुपरताब से गैरी मेरा नाम पड़ा होस्टेल में अच्छा जब मैं मतलब अफिल्स पड़ता था पाइन ग्रोव में तो वहां से कसॉली से फिर मैं आया तो मेरे को वहां कसॉली में मिरे को गैरी नाम दे दिया मेरे क्लासमेट से एज इस ही वह चलने लगे आगे से आगे जब संदगर आया तो वही क्लासमेट से यहां पे कठा हूए हमारे साथ तो वह से चलाने की दो घुड़ती मान क् लोख है तो भुड़ा ले लिया और उसको रखने कर लिए पंद्रा बाई पंद्रा इस सफीशेंट अगर किसी ने अपनी जगा पड़ी है अमीरी दिखानी है तो वीस बाई बना लो तो उसके बिना जो गोडे की पंद्रा बीस बाई आइडियल है उसके बाद आपको ज्यादा नहीं बस यह आप देखो आपके सामने अगर आप गोडे को चालिस बाई चालिस पाई पचास का एक पैडॉक बना देते हो तो मोर दैन सफीशेंट है अच्छा इतना जो आपका बना हुआ है यह सट कितना है भ चौदा चौदा अठाइस और चौदा मतलब ब्यालिस फुट हो गया यह ब्यालिस बाई पचास के अगरी वह वह सामने जो है पंद्रा पंद्रा बच्चियां चोड़ दोडियां एक साथ रह लेती है बड़े राम से आदा-दा एकड़ का पैडॉक है तो सर क्या आपके सा सहर में भी बहुत सारे लोग जैसे बीडियो देख देखके बहुत सारे लोगों को सौक लगने लग गया है तो सर क्या सहर में लोग गोड़े रख सकते हैं किस तरीके से रख जाएं एक तो नर ना रखो अगर बहुत ही देंस पॉपुलेशन वाला एरिया है तो नर ना सबस्केशन व券ब करने जा रहे हो जा करने ले जा रहे हो तो नथिंग बैड इन य वैसे भी हमारी इंडियन में नेतलिटी है यह तो बॉलते उंकर कच्छे मैं रखो ऐसा करो कच्चे में रखने का जितना फाइदा नहीं है उससे ज्यादा नुक्सान भी है पैरों के एंगल्स बच्चों के गूंग जाते हैं तो कोई लेवल नहीं है कहीं गोडे का पैर ऐसे आएगा कहीं ऐसे आएगा तो इसी लिए कुछ चीजें कहते हैं कि जो अच्छी हो कैसी से भी सीख लेना चाहिए जो फॉर्णर्स हैं वह स्टेबल्स हमेशा पक्के बनाते हैं चुमा कच्चे नहीं रहते हैं नहीं हमेशा फ्लोर होता है ताके आप उसको पानी मारो दो और उपर वो लो हे डाल देते हैं अगर गोडे को बैठना है रात को तो जैसे अपन यहां प पर लगा लिया उसने तो इसकी सारी थकान उतर जाएगी घोड़ा ड़स नौट नीड के दिन में कोई चार घंटे तो यह बैठता नहीं है पांच मिनिट लोट लिया तो यह फ्रेश है बस तो सर जैसे गोडे पर पक्के पर राइडिंग बगरा करें जैसे कि मान के चलो उसको मसाज दे दो टांगों पर अच्छी के वह रिलैक्स हो जाए ठीक है नीचे शू अच्छा लगवालो जो पैरों के नीचे होर्शू नाल लगती है तो उसके आप जितना उसको फैसिलिटेट कर सकते हो कर देना चाहिए मेरे सार से बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि गोड़ करोगे वैसा हो जाएगा तो एक चीज को और यहाँ आदमी ने रूम भी बना लिया आगा जैसे की लोग बोलते कि यार मारा गोड़ा तो तो आपके साफसे साथ कौमन गोड़ा कितने अगर आदमी रखता है एक गोड़ा या गोड़ी तो कौमन उसका कितना खर्चा आ जा तो आप 30 रुपे ले लो चलो आप लो 6 रुपीज उनकी भी कमाई होगी कमाई तीस रुपे किलो इस वेरी गुड मतलब आपको ग्रेंड फॉर्डर बहुत अच्छा मिल जाएगा तीस रुपे केजी में ठीक है तो एक गोड़ा सारे दिन में चार किलो दाना खा नहीं पाता अगर तो आदमी एक गोड़े पर एक गोड़ा और एक आदमी रखके बैठा है फिर तो उसको पड़े गई अगर एक गोड़े को आपने चार-पांच गोड़े दे रखे हैं संबालने के लिए फिर कोई दिक्कत है नहीं दिवाइड हो जाती है उसकी कॉस्ट उसके उपर अगर फिर कॉस्ट और कम हो जाती है बाकी एलेक्रिसिटी का खर्चा है जो पक्खे बती है इनकी दिन राथ जलती है यह है दसाजार रुपर मिना एजिली आता है यह जनकी दसाजार रुपर पकड़ लो एक गोड़े का ना इससे जादा नहीं तो बेजो तले नहीं होना ह यह हमारे इंडिविज्वल पैडॉक्स है जी मतलब यह थोड़ा बड़ा है ना अरी रात इसमें एक एक एनिमल कोई भी बड़ा जोड़ा नर्ज या बच्चा ही इसमें छोड़ देते हैं तो सारी रात यहां में घूमता रहता है आ बेडा तो सारे जूबी आपके पास मे सबसे को अधर जाते हो यह सब सबसक्राइब कोई अंदर नहीं रहता है तो वह अल्टरनेट डेज पे जो कोई आज अंदर रह गया वो कल बहर आजाएगा कल बाहर आ जाए और सब को अगर तब्यतवरा खराब है तो वह अंदर ही रहता हुगा कर लिद कि कई बार दिक्कत आ जाती है कि जो बच्चे वाली गोडियां उनको स्पेस अखेली ऐसे चाहिए तो आज मालो जैसे दस गोडियों ने बच्चे दिये हुए तो पांच के तो हमारे पास रेंडमेंट है ये चोटे बना रखें आपने एक एक दिन बदल के टाइम दे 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 और यह देखो आप जो शेहर वाला आपका क्वेस्चन था यह सिटी में हम लोग बैठे हैं वह सामने इंडस्ट्रिल एरिया फोकल पॉइंट है आप वह पीछे कालोनी की डिवार आगी अच्छा वह सामने उसमें फ्लैट्स और सारा वह बन रहा है अच्छा अब होटेल स् और यहां से अगर अपन वह सामने कवर करेंगे वह दू तो फैक्टरि आगए वह पूरी रेलवे ट्रेन के मतलब बनते हैं यहां पर पास में हागी और बाहर भी जाते हैं तो यह ट्रेन की हमारे रेलेटेव्स ही हैं उनकी फैक्टरिया मैट लानिक्स के नाम से का तो बिल मतलब there's nothing to praise about but जो भी कोई न्यू कमर है जाको ओल्ड कमर है अपनी पॉकेट के साब से चलो यार किसी दूसरे को देख के अपना वो मत करो मतलब दूसरे की ओर ना करें जो आपका कैलीवर है हाँ पर अगर आपके पास पैसा है तो कंजूसी भी मत करो धंका जानवर लो चाहे दस की जगा पांच ले लो टॉप की चीज रखो मज़ा भी आये लोग नाम भी लें के यार वहां उस फार्म पर जाके मज़ा आता है यहां पर गोडे तो यह मेरी अड होज़ है घ्या है अार ऑगर तो प्मच Самव कर मैंदाざोértड़ ममगर आये यहां पादर म सी नाम परेनी आता है थार्म भी की मत की जगर दो आिये रेता हैं पर बंगय अंस के राज़ा के मैंदात है उखज़ इन के वहां प्मधिए